अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Gulf Information YouTube channel पे। तो साथियों, आज की वीडियो में कतर से सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है, Qatari aircraft carrying medical aid arrive in the Kabul. दोस्तों, कतर का जो एयरक्राफ्ट है उनके तरफ से भारी मात्रा में काबुल के लिए यानी अफगानिस्तान के लिए दोस्तों सामान को ले जाया गया। जैसा कि वीडियो के सुन पे दोस्तों आप देख पा रहे हो, काबुल को जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहीं पे कतरी एयरक्राफ्ट जो है वो लैंड हुआ, जिसमें भारी मात्रा में मेडिकल की सामान यानी दवाइयाँ वगैरह, शेल्टर्स वगैरह, खाने पीने की चीज़ें और जो भी इंसान के ज़रूरत के सामान होते हैं वो सारी चीज़ों को कतर कतर एयरवेज़ की तरफ से, कतर एयरक्राफ्ट एयरक्राफ्ट की तरफ से दोस्तों पहुंचाया गया है। जैसा कि आप देख सकते हो, काबुल के लोगों ने इसका स्वागत भी किया और कतर के कुछ लोग यहां पे आप सामने सामने देख पा रहे हो। तो दोस्तों भारी मात्रा में पहुंचा है। अफगानिस्तान की स्थिति आपको ख़राब ही है जैसा कि आपको पता है, जिसकी वजह से ये मदद भेजा गया। अगली जो अपडेट आ रही है, Qatar Emir Turkish president witness signing of agreement M A U S. साथियों, वीडियो के शुरू में जो बंदे की फोटो आप देख रहे हो, एक तो कतर के आमिर हैं, इनको बखूबी अच्छे से आप पहचानते होंगे, और दूसरे तरफ जो बैठे हुए वो टर्की के आम <laughs> एर्दोगन साहब है, शायद दोनों को भाई अच्छे से पहचानते होंगे। तो दोनों के बीच में, तो दोनों मुल्कों के बीच में कल बहुत ही बड़ा एक एग्रीमेंट साइन हुआ है। एग्रीमेंट का नाम है दोस्तों एम ओ यू एस। अब दोस्तों ये एग्रीमेंट क्या है नहीं है भाई कि इसके बारे में नहीं जानता हूं, क्योंकि दोस्तों देखिए दो देशों का ये मसला होता है। तो इस एग्रीमेंट को साइन किया गया, जिसके बाद कतर और टर्की के रिश्ते और भी बेहतर होते हुए नजर आ रहे हैं। अगली जो खबर आ रही है, Qatar has seen significant growth in the hospitality sector evident by the increase in the tourist number. Approximately 90% of hotel room in the Qatar are classed for 4 star, 5 star, with the most apartment being classed as a deluxe. दोस्तों कतर में जब से टूरिस्ट टूरिस्ट का दोस्तों जो वहाँ पे मतलब इंक्रीजमेंट हुआ है, यानी टूरिस्ट का आना जाना बढ़ा है, तब से कतर में हर एक चीज़ में दोस्तों फ़ायदा हो रहा है। खास तौर पे दोस्तों टूरिज्म तो को फ़ायदा हो ही रहा है, वहीं पे ये भी बताया जा रहा है कतर में हॉस्पिटैलिटी यानी दोस्तों जो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है उनको भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट इसमें देखने को मिला है। बताया जा रहा है कि कतर में जितने भी अप्रोक्स 90 परसेंट जो होटल्स रूम्स हैं, चाहे वो फोर स्टार हो फाइव स्टार हो, सभी वहाँ पे फुल बताए जा रहे हैं। 90 परसेंट आप समझ सकते हो भाई, यदि 100 कमरा है तो 100 में से 90 कमरा जो है वो फुल हमेशा रहता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कतर की जो स्थिति है काफ़ी ज़्यादा पहले से बेहतर होती जा रही है, जब से टूरिज्म को बढ़ावा कतर दे रहा है। दोस्तों अगली खबर बताने से पहले एक बात बताना चाहता हूं भाई, किसी तरह का भी मन में आपको डाउट्स हो, प्रॉब्लम्स हो, कतर को लेकर फंसे हुए हो या कोई आपको प्रॉब्लम वहां पे फेस करना पड़ रहे हो, तो कोई भी प्रॉब्लम को लेकर मुझे आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको सवालों का जवाब वीडियो के माध्यम के थ्रू दूंगा। तो मेरे वीडियो में जाके कॉमेंट जरूर कीजिएगा कोई भी प्रॉब्लम में आप फंसे हो तो। अब हम लोग आते हैं खबर की ओर चलते हैं। दोस्तों ये आ रही है मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से। तो कतर मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से कहा गया है strong wind and high sea offshore warning issued weekend by the weather department. यानी कतर के मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है दोस्तों इस हफ्ते जो है मौसम में बदलाव होगा।
तेज हवाएं चलेगी और दोस्तों तेज हवाएं चलने की दोस्तों काफ़ी संभावना है और लूह वगैरह, सॉरी ठंडी हवाएं दोस्तों चलेंगी। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे फोटोज वगैरह में देख सकते हो कितनी तेज हवाएं हैं, जिसके वजह से इस लड़की के हाथ में जो छाता था वो उड़ता हुआ नजर आ रहा है। तो भाई थोड़ा आप सावधान रहिएगा और संभल के चलिएगा, खासतौर पे गाड़ी वगैरह ड्राइव करते हो तो। तो छोटी सी अपडेट्स थी, खबर थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद।